भोपाल के चार इमली स्थित महंदीपूर बालाजी मंदर में बाबा नीम करोली की प्रतिमा अस्थापित की गई इस मौके पर बड़ी संख्या में श्रधालों ने बाबा की पूजा अर्चना कर आशिरवाद लिया हनमान जी का अवतार माने जाने वाले महान संथ नीम करोली महराज के प्रतिलोगों में गहरी आस्था है विदेशों में भी उनके हजारों भक्त हैं उत्तराखन में स्थित बाबा नीम करोली का आश्रम कैची धाम आस्था का केंद्र है जहां देश विदेश से भक्त बाबा का आशिरवाद लेने आते हैं भोपाल से भी बाबा नीम करोली का गहरा लगाव रहा है यहां भी बाबा के हजारों भक्त हैं इसी को देखते हुए भोपाल में बाबा नीम करोली की मूर्ती स्थापना की गई है बाबा नीम करोली के प्रतिष्ठा दिवस पर चार इमली इस्थित मेहंदिपूर बाला जी मंदिर में उनकी प्रतीमा की प्राण प्रतिष्ठा के साथ इस्थापना की गई भक्तों का ऐसा मानना है कि जो लोग नैनी ताल इस्थित बाबा नीम करोली कैची धाम नहीं जा पा रहे हैं अब वह बाबा नीम करोली के यहीं पर दर्शन कर आशिरवाद ले सकेंगे और थापक जी जो इस मंदिर के संस्तान के मुखिया है उनने की है निस्ची तोर पर हजारों लोग यहां पर आएंगे उनके दर्शन करेंगे और लाब प्राप करेंगे उनका आशिरवाद करेंगे मंदर के पुजारी ने बताया कि बाबा नीम करोली नीस्वार्त भाव से लोगों का कल्याण करते रहे हैं उनी भावनाओं को देखते हुए हमने आज उनकी मूर्ती की स्थापना की है आज स्थापना दिवस है भोपाल में पहला विक्रा है मूर्ती है जो की मेंदी पुर्भालाजी हनुमान मंदिर गणे दाम में स्थापित की गई है सरवे भवन्तु सुखिना सरवे संतु निरामया सरवे भद्रानी पस्यंतु मा कस्चितुग भाववेत बहुजन हिताय बहुजन सुखाय स्वान्ता सुखाय के संत संत शिरो मनी सित हनुमान जी की सितियों से यूक्त नीव करोरी वाले बाबा कई वरसों तक हनुमान जी की आरादन करके सित दापरात करके जन कल्याण के लिए निरलित भाव से बिगर किसी स्वार्थ के लोगों का कल्याण करते रहे उसी भावनाओं को हमने आज उनके स्थापना दिवस पर चार इमली में रोड हरुमान मंदिर मेंनी पूर वालाजी पर स्थापित किया है आप देख रहे हैं डखल्यूल